भरत्पुर के ब्याना के रहने वाले हैं विरेश भावडा ब्याना निवासी IPS विरेश भावडा पंजाब पुलिस के नए डीजीपी होंगे 77 सेनारी सवरगय गोपाल राम भावडा के पुत्र हैं IPS भावडा 1987 बैच के पंजाब के IPS अधिकारी विरेश भावडा ये प्रमोशन डीजी होंगाट से प्राप्त कर डीजीपी पंजाब की पोश्ट पर आए भावडा के डीजीपी बनने की खबर से कस्वे सहीत पूरे शेतर में खुशी की लहर चा गई इधर विरेश भावडा के छोटे भाई वरिश पत्रकार योगेश भावडा ने बैणा वाश्यों के साथ मिलकर आतिश बाजी कर सभी दुकानदारों वे पबलिक को मिठाई बाट कर वे खिला कर खुशी का इजहार किया बयाना मूल के रहने वाले मेरे बड़े भाई स्री बीरेश कुमार भावरा के पंजाब डीजीपी नियुक तोने पर हम बयाना बासियों को गौरब है और बयाना पूरे बयाना को उन पर नाज है इसलिए हम बयाना में उनके डीजीपी बनने ही खुशी में मिठाई बाट क बयाना के राज की उच्च माद्यमिक विद्याले में शिच्छा प्राप करके की शिच्चा के छेत्र में आगे बढ़ें और उन्होंने दसमी और ग्यार्मी किलास में राज्थान माद्यमिक शिच्चा बोर्ड की परिक्छाओं में मेरिट प्राप्त की थी उसके बाद उन्होंने इंच्च कूर intense programme बिश्विडयाले से की उसके बाद बें आई पि एस में आने के बाद राइस्थान का नाम गौरवानवित किया वे अनेक जगों पर रहते हुए पंजाब में कल ही डीजीपी नियुक्त हुएं वे मांसा और गुर्दासपुर जिलों के एसेसपी भी रहें पंजाब में और पटियाला जो की मुख्यमंत्वी कैप्टेन अमरेंद पंजाब सरकार में डीजीपी के पत्पण निक्ति हुएं मुख्य प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी की सुरक्षा में चूप के कारण पंजाब के तत्कालीन डीजीपी शिदार चट्टो पाध्याय को यूपीस्टी के द्वारा आउउट किया गया उसके बाद उनको नया पत्त यह मिला है और बहुती इमाननार और कर्मत और कठोर किस्म के अधिकारी हैं मुझे आशा है कि वह जल्दी पंजाब की शित्री को पट्री पर ले आएंगे पंजाब में जो अब चुनाव खालिया जो चुनाव होने जा रहा है पंजाब के चुनावों बे अपनी नि झालिए